श्री वृंदावन महिमामृतम सप्तदश शतकम, श्लोक प्रथम से सौवें तक। अहो, जिन्होंने अपनी कृपा से चंडाल पर्यंत संकोच त्याग कर विमलतर विशुद्धा रसमयी भक्ति को दान किया है, अति उज्ज्वल स्वर्ण कांतिधारी अत्यद्भुत महिमा युक्त अनिर्वचनीय पुरुष प्रवस उन श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु को मैं प्रणाम करता हूँ। ज्ञान योगादि साधनों द्वारा लब्ध सूक्ष्म बुद्धि महापुरुषों का मन भी जब श्री वृंदावन के महा महिमा सागर की थाह को नहीं पा सकता, तब शास्त्र इस बारे में क्या जान सकते हैं। भगवान श्री वासुदेव के इशारे से भक्त उद्धव को इस श्री वृंदावन की बात कही थी। अहो, रसोन्मत्त श्री युगल किशोर ने इस श्री वृंदावन को अपनी नित्य क्रीड़ा स्थली के रूप में ग्रहण किया है। इसके निगूढ़ तत्व को श्री गौरांग महाप्रभु के आश्रय ग्रहण किए बिना कोई भी जानने को समर्थ नहीं है। अहो, सर्वगुणहीन होते हुए भी, समस्त जीवों के अधम होते हुए भी, समस्त दोषों की खान होते हुए भी एवं महादुर्बुद्धि होकर भी, जिनकी कृपा से मैंने श्री राधा, श्री ब्रजेंद्र कुमार एवं श्री वृंदावन आदि को प्राप्त किया है, वही श्री गौरांग महाप्रभु की मेरी एकमात्र गति है। श्री वृंदावन में सहज के लिए रंगपरायण, सौंदर्य शोभा वयस वैदग्ध आदि चमत्कार के सर्वोत्कृष्ट विश्राम स्थल स्वरूप, एक दूसरे के परस्पर जीवन मूल स्वरूप, उज्ज्वल उन्मद रस में विभोर चित्त, जो श्री गौर श्याम वर्ण अद्भुत मोहन दिव्य नागरवर श्री युगल किशोर राधा कृष्ण हैं, वे मेरे हृदय में स्फुरित हों। इस समय जगत में भ्रमण करने वाली, जिनकी गंध भी नहीं दिखती है, जो निखिल वेदों के मार्गों से भी अति दूर हैं, उस महाआश्चर्य माधुर्य प्रकाशनशील श्री vrindavan mahimamrita के अपार सागर में मेरा चित्त संलग्न रहे। खग मृग तरुलता कुंज बापी तड़ाग स्थल पर्वत हृदनी एत आदि सौभाग्य समुद्रियों से मंडित, कोटि कोटि सरस्वती द्वारा भी वर्णनातीत अद्भुत आनंद समुद्र के अनुताप सार स्वरूप श्री वृंदावन की जय हो। हे चरण, तुम श्री वृंदावन भूमि में विचरण करो। हे नेत्रद्वय, तुम वृंदावन के सौभाग्य का दर्शन करो। हे जीवा, तुम वृंदावन के गुणगान करो। हे कर्ण, तुम श्री वृंदावन के गुणों का श्रवण करो। हे नासिके, तुम वृंदाटवी के परिमल भजन की सुगंधी ले। हे गात्र, तू वृंदावन के इस वृंदारण्य के कृष्ण के लिए स्थलियों में पुलकित होकर लुंठन कर।
हे कृष्ण, उन्मत्त श्रृंगार रस के महाप्रेम सागर को प्लावित करने वाले श्री राधा के सहित राधा रमन को महामधुर क्रीड़ान में आनंददायिनी त्रिभुवन वंदनीय श्री वृंदा देवी द्वारा परमानंद में समधिष्ठता परम धाम स्वरूपा श्री वृंदाटवी मेरे हृदय में प्रकाशित हो। देवेंद्र भी जिसकी वंदना करते हैं, ऐसे इस श्री वृंदावन भूमि में जन्म जन्म मेरी तृण गुल्म आदि रूप में जन्म लेने की भावना बनी रहे। श्री हरि के चरण कमलों के संवाहन रस का अनुभव कर लेने पर पूर्ण मनोरथ होकर उद्धव जी ने जिस प्रकार तृण जन्म लेने की प्रार्थना की थी, उस श्री राधिका कानन को मैं नमस्कार करता हूँ। श्री वृंदावन के बाहर श्री राधा वल्लभ चरण कमल के सेवकों के सद्धर्मों में विशुद्ध वैष्णव धर्म में सारी आयु व्यतीत कर देने वाले से, नित्य वैष्णव की पदरेजन सेवन करने वालों से, वैराग्य की पराकाष्ठा वैराग्य की पराकाष्ठा प्राप्त त्यागी जनों से एवं और अधिक क्या कहूँ, एकांत रस में परमानंद विशेष में प्रतिष्ठित मन वाले महामनस्विनी जनों से भी अति दूर अगम्य है। वह श्री राधा रानी की कृपा दृष्टि श्री वृंदावन में अति थोड़े समय में ही प्राप्त हो जाती है। असीम रस सागर में निमग्न श्री राधानंद किशोर के निज केली धाम श्री वृंदावन के दूर से ही दर्शन करने से अतुलनीय सुख की प्राप्ति होती है। उद्दाम परमानंद प्रद अद्वितीय उज्ज्वल रसपूर्ण भक्ति के द्वारा निज महाभाग्यमान पुरुषों की मलिनता का आवरण दूर हुआ है। उसके चित्त दर्पण में दिग्वलय क्षितिज की सीमा की भांति प्रकाशित होने वाले श्री गौरश्याम दिव्य विचित्र केली मिथुन की जो श्री वृंदावन अपने देह में अवस्थान कर चंद्र ज्योत्सनावत सेवा करके प्रकाशित करता है, उस श्री वृंदावन को क्या मैं प्राप्त कर सकूंगा? अहो, विशुद्ध अद्वितीय सर्वोत्तम प्रणय रस समुद्र का एक घनीभूत द्वीप श्री वृंदावन समुद्रित हुआ है। वहां एक दूसरे के प्रेम में उद्घृणित हुए रसिक युगल किशोर का नित्य केली विलास संपादित होता है। अतएव श्री वृंदावन के आश्रित जनों का मन अनुपम मधुर पद श्री राधा दास में प्रवेश होता है। अहो, लक्ष्मीपति के चरण कमलों की ध्यान पद्धति को भी मैं नहीं जानता हूँ। सुख नारद आदि के धर्म मार्ग ऐश्वर्य ज्ञान मिश्रित भजन में मेरी क्या योग्यता है? अतएव भला हो या बुरा, मेरा तो केवल श्रेष्ठ श्री राधा के लिए निकुंज पुंजों से सुशोभित श्री वृंदावन ही जीवन स्वरूप है। वेद भी जिनकी सीमा का स्पर्श नहीं कर सकते, केवल दूर से ही निर्देश करते रहते हैं। जिस धाम में केवल अति रहस्यमय परमानंदोत्सव आदिकों की चरम सीमा है, जिसके माधुर्य कण के लिए शिव सनकादि भी तरसते रहते हैं, उसी श्री वृंदावन नामक श्री राधापति कृष्ण के रसदान करने वाली धाम की मैं आराधना करता हूँ। मेरा भाग्य, मेरा ऐसा कब भाग्य होगा कि श्री वृंदावन कुंजों में पुनः पुनः भ्रमण करते हुए उस हेममणि प्रभा श्री राधा एवं श्री इंद्र नीलमणि प्रभा श्री गोविंद का निरंतर स्मरण करते हुए अपने समस्त व्यवहारिक कार्यकलापों को भूल जाऊंगा। मेरा यह शरीर यदि खंड खंड होकर छिन्न भिन्न भी हो जाए, घोर विपद समूह मुझ पर आ पड़े, हाय हाय, तो भी कभी श्री वृंदावन को छोड़कर अन्य तुच्छ स्थानों पर मेरी कभी जाने की इच्छा नहीं होगी। भूख में अपने आप गिरे हुए सूखे पत्तों को अमृत जानकर खा लूंगा। प्यास लगने पर श्री कालिंदी जी का जल अंजलि में भरकर पान कर लूंगा। इस प्रकार श्री राधिका रमण की मधुर रास केली स्थली समूह का दर्शन करते करते कब मग्न होकर मैं श्री वृंदावन में आमरण वास करूंगा। जिस धाम की भूमि अति कोमल है, जो नानाविध मणियों की छटा से परम उज्ज्वल एवं अनेक विचित्र भावों से मनोहारी है, जिस धाम के पशु पक्षी भी आश्चर्यमय कलकल ध्वनि परायण हैं, जहाँ के लता वृक्षादि पुष्प फलादि से अद्भुत तम हो रहे हैं, श्री राधानंद किशोर का केली भवन वही श्री वृंदावन ही मेरा जीवन प्राण है। मथुरा आदि पुरियों में श्री पुरुषोत्तम वासुदेव के साक्षात चरण कमलों का जो सेवा रस है, उससे भी अधिकतर प्रेमानंद रस प्रवाह श्री राधा प्रिय श्री कृष्ण के साक्षात दर्शन ना प्राप्त होने पर भी इसी वृंदावन में प्रवाहित होता रहता है। श्री उद्धव जी इस बात के साक्षी हैं। श्री राधा श्री वृंदावन में है। यह परम वाक्य सुनकर इस वाक्य रूप नगाड़ा पुराणों में बज रहा है। असमूर्ध अनुराग मूर्ति श्री राधा के उस प्रसिद्ध आनंदन श्री वृंदावन को छोड़कर श्री राधा वाक्य वशवर्ती श्री हरि को फिर तू कहाँ पाएगा? ये कृष्ण तो समस्त श्री राधा के अनुगत ही रहते हैं। यदि कोटि कोटि चिंतामणि स्वयं ही आकर प्राप्त हों और यदि श्री हरि भी स्वयं नेत्रों के सामने दर्शन दें, तथापि श्री वृंदावन धूल धूसरित यह मेरा शरीर श्री वृंदावन की सीमा के बाहर अन्यत्र कहीं ना जाए, यही मेरी प्रार्थना है। अतिशय कृपा में तथा स्नेह अतिशय से सहलोचना श्री वृंदावनेश्वरी एक बार मेरे प्रति कृपा दृष्टिपात करें, जिससे उनके प्रिय कानन श्री वृंदावन की सीमा में ही निरंतर वास रूपी उनकी करुणा कल्पा का अद्भुत फल फलीभूत हो जाए। जिन्होंने मरण पर्यंत श्री वृंदावन में वास करने का निश्चय कर लिया है, उन्होंने ही समस्त भगवत धर्म कर लिए हैं। उनके हाथ में समस्त पुरुषार्थों से बढ़कर एक अद्भुत परम पुरुषार्थ प्रेम आ गया है। वे मानो सब सुखादियों के माथे पर सवार हुए हैं। उन भाग्यवान पुरुषों को ब्रह्मादि देवता भी नमस्कार करते हैं। अहो, कालिंदी के पुलिन पुलिन में एवं वृक्षों के तले तले विचरण करते करते अद्भुत प्रणय सुखकंद श्री वृंदावन में कब मैं अपने दिन बिताऊंगा। जिस धाम में गौर श्याम श्री राधा माधव नामक युगल किशोर कंदर्प लीला कर रहे हैं, उस अनिर्वचनीय कानन श्री वृंदावन को मैं नमस्कार करता हूँ। उन्मत्त प्रेम पूर्वक अमृत रसदान करते हुए जो खग, पशु एवं वृक्षलताओं को भी प्रीति प्रदान करता है, उसी शांत श्री राधा कृष्ण श्री वृंदावन को तुम नमस्कार करो। हरि भक्ति के उदय विशेष में ऊसर भूमिवत अयोग्य हृदय को भी एवं नानाविध दुष्ट मार्ग पर चलने वाले व्यक्तियों को भी तथा अति अधम पुरुषों को भी अपने अचिंत्य प्रभाव से श्री वृंदावन प्रेम दान करके उन्मादित किए रहता है। अन्यत्र श्री वृंदावन से अन्यत्र और तीर्थों में एकांत भक्ति योग में जो अपने आप को कृतार्थ मानते हैं, उनको धीर कहकर हम विवेचन नहीं करते, परंतु श्री राधा माधव का प्रियतम श्री वृंदावन ही एकमात्र हमारी गति है। मैं निखिल दोषों की खान हूँ, गुण लेशहीन एवं सर्वाधम हूँ, तो भी दुर्लभ वस्तु की आकांक्षा करता हूँ। मैं उज्ज्वल भक्ति के सार रूप श्री वृंदावन का आश्रय कर कब पूर्ण काम होऊंगा। अनंत अपार शुद्ध उज्ज्वल प्रेम रस समुद्र का सार स्वरूप अनिर्वचनीय परम दानशील श्री राधा नाम जहाँ प्रकाशित होता है, वह श्री वृंदावन ही मेरी गति है। सर्वसाधनधीन होते हुए भी यदि एकांत भाव से श्री वृंदावन का कोई सम्यक आश्रय कर सकता है तो वह कोई भी क्यों न हो, उसे श्री राधा प्रिय रसोत्सव रास के लिए आनंद की प्राप्ति होगी। अपने संबंधी अच्छी प्रकार मुझे त्याग करें अथवा जीविका का कोई उपाय न रहे, परंतु श्री वृंदावन की सीमा के बाहर मैं एक पग मात्र भी ना जाऊंगा। जो मुझे श्री वृंदावन वास की आज्ञा नहीं देते, अर्थात मेरे श्री वृंदावन वास में सहमत नहीं होते, वे माता पिता, बंधु, सखा, मित्र तो क्या यदि गुरु भी हों तो भी मैं उन्हें कुछ नहीं मानता। अहो, जिस शास्त्र में श्री वृंदावन की अति अद्भुत महिमा की कीर्ति नहीं गान की गई है, वह शास्त्र स्वप्न में भी मेरे कानों में प्रविष्ट ना हो। और जो समस्त दुष्ट लोग श्री वृंदावन के वैभव को सुनकर प्रेम पूर्वक उल्लसित नहीं होते, उन्हें तो मैं देखना ही नहीं चाहता और उनसे कभी मैं बोलना नहीं चाहता हूँ।
इस संसार में योषित रूप गंधर्वी के संग आनंद का कुछ भी प्रयोजन नहीं है। धन, पुत्र, विद्या, कीर्ति आदि की भी आवश्यकता नहीं है। नानाविध साधनों से दुख उठाने से भी क्या होगा? ओहो, तुम तो श्री वृंदारण्य का आश्रय लेकर धन्य हो जाओ। अहो, कोटि कोटि संवर्धित वैकुंठ इस श्री जीवन धाम के रजकण के लवलेश तुल्य भी नहीं है। अतः ऐसे वैकुंठ में शुद्ध भावपूर्ण उज्ज्वल वृंदाटवी के निरंतर वर्धनशील शोभा संपत्ति भी नहीं है। अद्भुत प्रेम मूर्ति श्री राधिका की भक्ति न करके यदि कोई भगवान वैकुंठ में वैकुंठनाथ में कोटि भक्ति का आचरण करता है तो भी उसे यह वृंदाटवी प्राप्त नहीं हो सकती। ऐसी श्री वृंदाटवी को मैं नमस्कार करता हूँ, श्री वृंदावन धाम को मैं नमस्कार करता हूँ। श्री वृंदावन में रहते हुए वृंदा यह शब्द मेरे कानों में अकस्मात पड़ने मात्र से ही श्री माधा श्री राधा माधव के अनंग क्रीड़ावन श्री वृंदावन के भावों से मेरा मन मूर्छित हो जाए, इस प्रकार का सौभाग्य मुझे कब प्राप्त होगा? हाय, कब मैं श्री वृंदावन बीथिकाओं में जहां तहां विचरण करते करते अद्भुत गौर श्याम अभिन्न प्राण श्री युगल को अपने आगे देखकर मूर्छित होकर भूमि पर गिर जाऊंगा। इसी वृंदावन भूमि में आमरण वास रूपी सौभाग्य क्या मुझे मुझ जैसे कलुषित मूर्ति को प्राप्त हो सकेगा? नित्य नवायमान केली रंग में बिहार परायण उन श्री राधाश्याम युगल किशोर के चरण कांति पुंज की प्राप्ति भी क्या मेरे को कभी हो पाएगी? क्या ऐसा मेरा भाग्य है? जिस धाम में स्थावर जंगम समस्त प्राणी पात्र ही किसी अनिर्वचनीय आनंद एक घन आकृति निज तेज में नित्य आनंदमय होकर विराजते हैं, किंतु मायामय अंध दिव्य दृष्टिविहीन पुरुषों को वे सब विविध विकृत रूपों में ही दिखते हैं। उसी श्री वृंदावन में वास करते करते कब मेरा शरीर चिन्मय होगा? जिस धाम में प्रविष्ट होकर समस्त जीव समस्त पदार्थ ही अज्ञ व्यक्तियों के अदृश्य स्वानंद सच्चिदानंद घनता को प्राप्त हो रहे हैं, उस वृंदावन का तुम समाश्रय करो, उसी का तुम आश्रय ग्रहण करो। जो व्यक्ति इस वृंदावन के स्थावर जंगम प्राणियों में मिथ्या दोषारोपण करते हैं, वे इस समस्त आनंद घन विग्रहधारी श्री वृंदावन वासियों के प्रति अपराधी होकर श्री राधा माधव के भक्त कैसे हो सकते हैं? जो व्यक्ति श्री वृंदावन वासियों की निंदा में लगे हुए हैं एवं वृंदावन की प्रशंसा नहीं करते हैं, एवं जो मंद बुद्धि अन्य स्थानों के साथ श्री वृंदावन की तुलना करते हैं और इस भौम वृंदावन के नित्य सच्चिदानंदमय को स्वीकार नहीं करते हैं, उन समस्त पापिष्ट नीच पुरुषों के साथ स्वप्न में भी मेरा मिलन नहीं होना चाहिए। मेरा मिलन कभी नहीं ऐसे लोगों के साथ होना चाहिए।
यदि श्री वृंदावनवासी लोग मुझे अति असह्य दुर्वचन भी कहें, मेरे सामने जबरदस्ती करके यदि मेरी स्त्री का भी हरण कर लें, किंबा प्रिय पुत्र आदि की हत्या भी कर डालें अथवा धनादि का अपहरण कर लें, मेरे जीवन नाश की भी चेष्टाएं करें, तो भी मेरे नित्य एवं प्रिय नित्य ये वंदनीय हैं। हे भ्राता, श्री वृंदावनवासी पराया माल हरें अथवा नित्य पर स्त्री में आसक्त रहें, अहो निखिल जगत के अनेक प्रकार हिंसा करने वाली भी क्यों ना हो, किंवा लोभ आदि में अंधे ही क्यों ना रहे हों, किंतु तुम दुराचार बुद्धि से इनका निरादर कभी मत करना। श्री वृंदावनवासी बाल सूर्य की भांति हैं, ऐसा जानकर तुम दिवांध होकर रहना, अर्थात पेचक उल्लू की भांति ही तुम उनके गुण समूह रूपी स्वर्ण को देखने में असमर्थ है। जो व्यक्ति श्री वृंदावन के वास में निष्ठा करके श्री राधिका प्राणनाथ के भक्त होकर परधन पर स्त्री आदि की आसक्ति त्याग कर देते हैं एवं द्वेष, मात्सर्य, लोभ, असत्य, निष्ठुरता, परद्रोह आचरण व मिथ्या वाक कहना छोड़ देते हैं, उनकी वृंदावन की आशा कभी निष्फल नहीं होती है। श्री वृंदावन के वास के अनुरोध में समस्त अधर्मों का आचरण कर, वह वर्णाश्रम धर्मों का त्याग कर, और तो क्या माता पिता का भी त्याग कर, यही तुम्हारे परम धर्म है एवं परम गुरु भक्ति है। श्री वृंदावन वास में विघ्नोत्पादक और जितने भी धर्म आचरण हैं उन सबको पाप राशि जान। असीम आश्चर्यमय करुणामय श्री राधा कृष्ण यदि किसी दिन किसी व्यक्ति के प्रति एक बार भी देख लें, चाहे वह कोई भी क्यों ना हो, वह श्री वृंदावन में देह त्याग कर सिद्धि को प्राप्त होगा। श्री राधा माधव के पाद्म पद्मों के प्रेरक भक्तजनों से दूर से ही मैं त्यागा हुआ हूँ, तो भी मुझ अजितेंद्रिय को श्री वृंदावन ही अपनी कृपा से आश्रय प्रदान करे। आहा, श्री राधा माधव के चरण कमल के पराग में प्रोन्मत्त हो इस प्रिय क्रीड़ा कानन श्री वृंदावन में नित्य सत्यपरायण स्थावर जंगात्मक प्राणी यदि किसी के साथ द्रोह करे तो उनके द्वेष बुद्धि रूप महाअपराध को छोड़कर अन्य कैसा भी पाप करते हुए यदि कोई प्राणी आमरण से वृंदावन में वास करे तो उसको पुण्यात्मा ही कहा जाएगा। हे मूढ़ मनुष्यों, लोकवेद के मार्ग में आविष्ट होकर और अधिक दुख मत पाओ। इन सबको हठपूर्वक छोड़कर श्री वृंदावन में पर्णकुटी का निर्माण करो। शास्त्र समुदाय जिनकी व्यथा व्यवस्था करते हैं, लोगों की इच्छा यदि होती हो तो उसको ग्रहण करे। अल्प बुद्धि से जो तर्क करने में प्रवीण हैं वे भी अपने मत के सिद्धांत संस्थापन करें, किंतु मेरा मन उन्मद विस्मरल रसपूर्ण प्रेमपूर्ण पीयूष वृष्टि मूर्ति श्री राधा विहार वन श्री वृंदावन को छोड़कर कहीं नहीं लगता है। अहो, एक तो स्निग्ध श्यामल मनोहर कांतिधारी है और दूसरा कोमल मिश्रण सुतप्त स्वर्णवत गौरवर्ण विशिष्ट किशोराकृति है। मधुर एवं रसपस विघूर्णित ये विग्रह ज्योति युगल मदन कला कौतिक में अति मनोहर भाव से जिस धाम में नृत्य क्रीड़ा करते हैं, वही निखिल भगवत धामों का सारतार और सारोत्सार परम विद्धि परम सिद्धिदायक यह वृंदावन ही मेरा सर्वस्व है। अपार करुणाकर ब्रजविलासिनी श्री राधानागर श्री कृष्ण को बारंबार अतिशय विनय पूर्वक प्रणाम करते हुए मैं यही प्रार्थना करता हूँ कि निरंतर महाप्रणयामृत समुद्र प्रवाही इस भौम वृंदावन में किसी भी जन्म में मुझे प्रेम लक्षणा रति की प्राप्ति हो। अनेक मार्गों में रत होते पर भी, दुर्मति होते हुए भी, स्वधर्म परित्यागी होते हुए भी, स्वेच्छाधारी होते हुए भी, श्री भगवत संबंध के लवमेश को प्राप्त ना होते हुए भी, काम एवं लोभ के वशीभूत होते हुए भी, जिस धाम में वास करते करते सर्वोत्तम पद की श्री राधा दत्त की प्राप्ति होती है, उस रसात्मक प्रेममय धाम श्री वृंदावन को मैं नमस्कार करता हूँ। इस संसार में भक्ति सुख की समस्त सुखों से अतिशय उत्कृष्ट है। जिस धाम में उसी भक्ति को मैं फिर पराकाष्ठा पूर्णतमयता सम्यक प्रकार की प्राप्त होती है, वह श्री वृंदावन नामक सर्ववेद निगुण पुरुषोत्तम का धाम मानसिक बुद्धि से परे है। अन्य अन्य देव देवियों के उपासकों को, निर्विशेष ब्रह्म में निष्ठावान पुरुषों को भी, किंवा बुद्धिहीन विषय भोग मात्र में ही संलग्न लोगों को भी श्री वृंदावन अपनी अचिंत्य शक्ति बल से अपने में श्री वृंदावन में नित्य लीला परायण श्री राधा माधव के प्रगाढ़ रस के दान करने में अन्य लोगों को सुदुर्बोध व्यवस्था करते रहते हैं। वेद जिस वृंदाटवी वृंदावन के रूप में कोटि भागों के एक भाग का भी स्पर्श नहीं कर सकते, योगीगण जिसका पता नहीं पा सकते, लक्ष्मी, महादेव, श्री ब्रह्मा, श्री शुक, श्री अर्जुन एवं उद्धव आदि ने भी जिसे कभी नहीं देखा है, और तो क्या किसी किसी ब्रजवासी ने भी कभी नहीं देखा है, वह श्री वृंदावन का अद्भुत रूप मैं कब श्री राधा के चरणाश्रित होकर सम्यक अवलोकन करूंगा। हे वृंदावन, कब मैं आपका सम्यक अवलोकन करूंगा।
हे सखे, सब द्वैत वस्तुओं अथवा दुधा संशय आदि को त्याग कर प्रणमय महाज्योति रूप महासमुद्र के बीच अति उज्ज्वल अतुलनीय रससागर श्री वृंदावन में किसी दासी भावोपयुक्त उज्ज्वल वेश को धारण करके समस्त कला विद्या में सकुशला गोप बालाओं की प्राण स्वरूपा रसनिधि श्री राधा के मोदनकारी श्री कृष्ण का तू भजन कर। हे कृष्ण, दुर्वासना रूप सुदृढ़ सत सत रज्जुओं द्वारा बंधे हुए मेरे मन को अपनी कृपा के बल से सब विषयों से खींचकर श्री वृंदावन में श्री राधा सहित बिहार परायण आप अपने चरण कमलों की समीपता प्रदान कीजिए। इंद्रियों को किसी भी प्रकार में मैं बस में नहीं कर सकता हूँ। मेरे में एक भी गुण नहीं है। अनेक दोष मुझ में नित्य ही प्रवेश कर रहे हैं। हे हरि, हे हरि, मैं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ? विधाता भी मेरे प्रति निष्ठुर हो रहा है। अतएव हे श्री वृंदावन, अनन्य गति मुझको अपने में वास करने का अधिकार रूप अनुग्रह प्रदान करें। जाति, प्राण, धन आदि नष्ट हो जाएं, सब सुयस नष्ट हो जाएं, सुधर्म भी नष्ट हो जाएं, समस्त लोग मेरा निरंतर तिरस्कार करें, मेरा शरीर भी सैकड़ों संतापों से एवं व्याधियों से जीर्णता को प्राप्त हो, तथापि मेरी बुद्धि में श्री वृंदावन को त्याग करने का लेश मात्र भी इच्छा न होवे। अनेक दोषयुक्त भी सर्व प्राणियों का संसार भय से जो रक्षक जो श्री वृंदावन है, उस अनिर्वचनीय कानन को मैं नमस्कार करता हूँ। प्राकृत एवं अप्राकृत जगत में श्री वृंदारण्य के बिना और कोई मधुर वस्तु नहीं है। यही निर्णय जो व्यक्ति कर पाते हैं उनको मैं नमस्कार करता हूँ। श्री राधा जिस प्रकार माथे पर कामयंत्र नामक तिलक से शोभित हो रही हैं, श्री वृंदाटवी भी उसी प्रकार तिलक वृक्षों से विभूषित हो रही हैं। श्री राधा जैसे कालिंदी के जल की भांति नील वसन धारण करती हैं, श्री वृंदाटवी इसी प्रकार यमुना जल रूपी नील वसन धारण कर रही हैं। श्री राधा की कनक चंपकवत अंग कांति की भांति श्री वृंदाटवी भी स्वर्ण चंपक की कांति युक्त हैं। श्री राधा विविध विकास रस उल्लासनी है। श्री वृंदाटवी भी उस फूल मुकुलादि के रस में विराजमान है। श्री राधा जैसे श्री कृष्ण को प्रेम रसदायक युगल बक्षोज से अत्यंत सम्मोहनी है, उसी प्रकार श्री वृंदाटवी भी कृष्ण प्रेमवर्धन श्री राधा कुंड आदि सरोवरों से आनंद मोह विस्तार कर रही है। इस प्रकार श्री राधा की भांति श्री वृंदाटवी भी गोपेंद्र नंदन श्री श्याम सुंदर की कांतिवत प्रीति विधान करती है।
श्री वृंदावन में कोटि कल्प वृक्षों के वैभव युक्त वृक्ष हैं जो सबकी पालन करते हैं। जहाँ महारसमयी साध्वी नारी रूपा भक्ति स्वयं आलिंगन करती हैं, जहाँ श्री हरिदास वर्य गणों सहित विराजमान हैं, जिनकी शिला ही पलंग की भांति सैया का काम करती है। अद्भुत सुखमय उस श्री वृंदावन का कौन आश्रय ग्रहण न करेगा। मूढ़ व्यक्ति प्रेम विलास कंद श्री वृंदावन में जब तक प्रेम की प्राप्ति नहीं करते, तब तक वे श्री गोविंद चरणों में निसंकोच शुद्ध भक्ति कर रहे प्रेम भक्ति का आस्वादन भी नहीं कर सकते। कोई बिरला पुण्यात्मा ही कोटित विद्युत लताओं को निंदित करने वाली देहलताधारी श्री राधा के साथ आलिंगन करते हुए नवजलधर श्यामल श्री कृष्ण को स्मरण करता है। सुरसाल से भी सुरसाल अत्युन्नत अति उत्कृष्ट उज्ज्वल रसपूर्ण सुप्रकाशमान प्रेम पूर्वक श्री वृंदावन में वही जहां तहां पर्यटन करता रहता है। हरि हरि श्री राधा के चरण कमलों से भूषित श्री वृंदावन के स्थलों पर प्रगाढ़ प्रेम रस में प्रतिपद पर आंसू बहाते हुए पुलकित शरीर से मैं कब मैं धूलि में लुंठन करूंगा। परिपूर्ण उज्ज्वल प्रेम रस की अद्वितीय मूर्ति श्री राधा एवं विजयी श्री हरि जिस धाम में निरंतर विराजमान है, उस श्री वृंदावन के आश्रित मनुष्यों को परमा प्रेम लक्षणा भक्ति का निगुण भाव अवश्य ही प्राप्त होता है। विशुद्ध रसाल अमृतामृत घन श्री राधा कृष्ण के उज्ज्वल गणों के उच्च गान में भ्रमर सुख जहां विराजते हैं, अद्भुत तरुलता गुलमादि मंडित इस मनोहर श्री वृंदावन में सर्व त्याग करके पानी से ही देह निर्वाह करते हुए वास करो। श्री वृंदावन श्री राधा के विशुद्ध उज्ज्वल प्रेम रस गलित स्वर्णवत मनोहर कांति विशिष्ट अंग छटा समूह से निरंतर सेवित हो रही है एवं श्री गोविंद की सांद्रानंदात्मक नवीन नीरदवत नीलवर्ण ज्योति के सागर के प्रवाह की राशि द्वारा भी परिव्याप्त है। उस श्री वृंदावन को नमस्कार करता हूँ। निंदा व स्तुति अथवा अनेक विपदाओं या संपत्तियों की प्राप्ति हो, पंडिताई हो या मूर्खता, राग हो या विराग, जो कुछ भी हो होने दो। जिसकी महिमा को वेद बिंदु मात्र भी नहीं जानते हैं, उस जीवन स्वरूप श्री वृंदावन को मैं स्वप्न में भी त्याग नहीं कर सकता हूँ। यदि समस्त लोग मेरा चंडाल, कुत्ते, गर्भ आदि वत बुरी तरह तिरस्कार करें, उसमें थोड़ा भी दुख नहीं होगा मुझे। यदि गोपेश्वर आदि देवगण, वृंदादि देवीगण एवं दृश्यमान पशु पक्षी आदि वृंदावनवासीगण महास्नेह युक्त होकर श्री वृंदावन रस की प्राप्ति के लिए अतिशय तृष्णाशील मुझको क्या संतोष विधान नहीं करेंगे? अर्थात निश्चित ही करेंगे।
हे भ्राता, हे बंधु, समस्त साधनों का परित्याग करके श्री वृंदावन का आश्रय ग्रहण कर। प्रारब्ध वासना वशीभूत शरीर, वाणी एवं हृदय अच्छा बुरा जिसकी इच्छा करे करने दे, तुम उनकी उपेक्षा मत करना। हे भगवान, मुझे कोई ऐसा काम दीजिए जिससे अनिर्वचनीय मृगनयनी श्री राधा के चरण कमलों में आसक्त होकर श्री वृंदावन में मैं अन्यत्र और कहीं नहीं जाऊं, श्री वृंदावन से मैं अन्यत्र कहीं ना जाऊं। चाहे मुझ में ऐसा दंभ भी उदय हो, अहंकार भी आ जाए, जिससे इस रसवन में नित्यवास की ही रुचि आवे रहे। हे हरि, हे हरि, श्री वृंदारण्य में हाथ में खापरा लेकर प्रतिदिन चंडाल के घर में भिक्षा लेने पर मैं भी अच्छा समझता हूँ, परंतु पूर्व कृत्य महापुण्यों के फल से इस वृंदावन में आए हुए इस शरीर को किसी भी प्रकार से वृंदावन से बाहर ना ले जाऊंगा। एकमात्र जीर्ण कंथाओं को एवं कोपिन को धारण करते हुए भी निरंतर श्री माधा माधव के गुप्त केली रस तरंगों का उच्च भाव से कीर्तन करते करते संध्या समय थोड़े से फल मूल आदि खाकर कब मैं इस वृंदाटवी वृंदाभूमि में व्यतीत करूंगा, अपना जीवन जीवन व्यतीत करूंगा। प्रकृति के परे शुद्ध पर महानुभूतमय सुख समदमय वेद प्रसिद्ध महायुक्त वैकुंठ नामक परम पद स्थित है। उसके ऊपर सर्वोज्ज्वल मथुरा मंडल जययुक्ता विराजता है। हे सखे, वहां अवस्थित महारसमय श्री वृंदावन का तू ध्यान कर। श्री वृंदावन श्रवण रसन स्पर्शन दर्शन घ्राण आदि द्वारा कब मेरे लिए रस समुद्र वर्षण करेंगे और कब मैं उसको लोकोत्तर रस में मदांध होकर श्री राधापति के गुणों का उच्च स्वर से सर्वगान करता फिरूंगा। श्री वृंदावन वासी प्राणियों में जब तक स्वानंद सच्चिदानंद रूपता की बुद्धि नहीं होती है, तब तक श्री वृंदावन में प्राप्त होने पर भी उसी अपराध से परात्पर पदवी श्री राधा राधादास्य की प्राप्ति नहीं होती। जब भी श्री वृंदावन में स्थित जंगतात्मक प्राणियों में सत्य एवं निष्कपट रूप से सच्चिदानंद घन बुद्धि होती है, तभी मनुष्य को श्री राधा के प्रिय सेवा योग्य गोपी रूप की प्राप्ति होती है। श्री वृंदावन का विहार भ्रमण सब संपदाओं का सार है एवं समस्त धर्मों का समस्त भजन का सार है एवं समस्त सिद्धियों का सार, समस्त महिमा तथा समस्त माधुर्य समुद्र की सार वस्तु है। श्री वृंदावन वास को निषेध करने वाली यदि वेदवाणी ही क्यों न हो, किंबा गुरुजनों की वाणी हो अथवा शास्त्रज्ञों का यह इस प्रकार वृंदावन वास के विषय में अनेक प्रकार का कोलाहल ही कानों में पड़े, तथापि निखिल साधन साध्य समूह को परित्याग करके श्री राधा क्रीड़ा कानन की संपदा में लगा हुआ मेरा मन बिंदु मात्र भी इससे निवृत्त नहीं होता है। लोक लज्जा को छोड़कर महाप्रेम रूप मकरंद को पान करके मदांध होकर उच्च स्वर से गान, नृत्य एवं अट्टहास करते करते कब मैं ब्रजभूमि पर लुंठन करूंगा एवं कब मैं दौड़ते दौड़ते रोते रोते पृथ्वी पर गिरकर मूर्छित पड़ा रहूंगा। हाय, कब मैं इस प्रकार के भावों से श्री वृंदावन में जहां तहां विचरण करूंगा। लोक लज्जा, ग्रह, देह, निंदा, स्तुति, सुख एवं दुख आदि सब कुछ की परवाह ना करके मैं कब श्री वृंदावन में किसी अनिर्वचनीय प्रेम मधु का पान करके उन्मत्तवत और ग्रहग्रस्त व्यक्ति की भांति विचरण करूंगा। करुणावतार श्री चैतन्य देव द्वारा उपगान किया हुआ हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे इत्यादि महाश्चर्य नामावली रूप सिद्ध मंत्र का अभ्यास करते करते कब श्री वृंदावन में मैं नित्य कृत्य कृत्य होऊंगा। हेम स्फटिक एवं पद्मराग आदि द्वारा विरचित एवं महेंद्र नीलमणि जटित वृक्षों से शोभित नाना रत्नमय स्थलियों से सुसज्जित, अलीगणों से झंकारित, पुष्पलताओं से विभूषित एवं विचित्र शुक मोर कोकिल आदि पक्षिणियों से गुंजारित तथा विकसित कमलों में सुवासित सरोवरों से मंडित अद्भुत श्री वृंदावन का मैं ध्यान करता हूँ, जो धाम, तांबूल, शरबत, मनोहर मोहक आदि खाद्य पदार्थों से सुसज्जित हैं। अति उत्तम कोमल पल्लवों से रची हुई सैया पर लीला परायण सुहृद युगल श्री राधा कृष्ण का द्वार स्थित सखीगण झरोखों के दर्शन करती हैं। ऐसे निकंजों से मनोहर श्री वृंदावन का तू स्मरण कर। कहीं सुरत विमदित पुष्प सैया है, कहीं रति विलास उपयोगी सामग्री युक्त प्रीतिदायक कोमल कोमल फूलों के बिछौने बिछ रहे हैं और कहीं प्रमोदित युगल श्री राधा कृष्ण का क्रीड़ा रासोत्सव हो रहा है। इस प्रकार नित्य नव नवायमान कुंजों द्वारा अति मुंजल श्री वृंदावन का नित्य स्मरण कर। हाय, श्री राधा कृष्ण की गुप्त लीला साधन के हितकारी गिरिराज की तलहटी में स्थित नव विकसित कदम्ब मुख कुसुम आदि द्वारा सुवासित अनेक केली कुंजों के दिन रात भ्रमण करते करते परम रम्य केली स्थली श्री वृंदावन में युगल किशोर की गुप्त लीला की प्रेम पूर्वक स्फूर्ति से मैं कब धन्य धन्य होऊंगा। नश्वर सुख देने वाले स्त्री पुत्र धनादि का क्या प्रयोजन, मुक्ति की चर्चा करने वाले का क्या फल। श्री वैकुंठ धाम के महाऐश्वर्य संपदाओं को भी मेरा नमस्कार है। श्री वृषभानु नंदिनी श्री राधा एवं श्री ब्रजेंद्र नंदन जहाँ नृत्य क्रीड़ा करते हैं, केवल उसी श्री वृंदावन में ही मेरा जन्म हो, जन्म जन्म तक मेरी रति हो, यही मेरी प्रार्थना है। मस्तक से भी मस्तक से मैं श्री वृंदावन को ही प्रणाम करता हूँ, वाणी द्वारा श्री वृंदावन का ही कीर्तन करता हूँ, बुद्धि द्वारा श्री वृंदावन का ही स्मरण करता हूँ एवं श्री वृंदावन के बिना और कुछ मैं नहीं जानता।
श्री राधा प्राणपति श्री कृष्ण का रति कंद रूप श्री वृंदावन ही जिनका जीवन आधार है, मैं उनके चरण कमलों की पराग की प्राप्ति की आशा की प्रार्थना करता हूँ। जहाँ शुक शारिकाएं श्री राधाकांत के प्रेमाख्यान का उच्चारण करते हैं, जहाँ तरुलताएं केवल उसी श्री कृष्ण के परितुष्ट मात्र के लिए नव नव पुष्पों से उत्फुल्लित होती हैं, जहाँ सरोवर आदि राधाकांत को आनंदोत्सव प्रदान करने के लिए ही कमल उत्पल आदि के महासौंदर्य को धारण करते हैं, रे मन, उसी वृंदावन का ही तो स्मरण कर। हे प्रिय श्री कृष्ण, अनेक प्रकार की क्रीड़ा निकुंज मंडपों से मंडित, अनेक सरोवरों बावड़ी आदि से रमणीय, जहाँ तहाँ नाना गुल्म लताओं वृक्षों से शोभित, नाना वेदानंद मय खग मृग कूलों से व्याप्त एवं नाना प्रकार के विलास स्थली समूह से महान मणिमय ज्योति प्रसरणशील श्री वृंदावन में कब मैं तुम्हारा ध्यान कर पाऊंगा। जहाँ अति रस में उन्मत्त मेरे प्रियतम युगल नित्य विहार करते हैं, जहाँ रसमय उत्सवमयी भक्ति निरंतर प्रवाहित होती है, जहाँ वेद उपनिषद की वाणियाँ प्रवेश नहीं कर सकती, उस पावन श्री वृंदावन में मेरी बुद्धि प्रीति रस में निमग्न हो। हाय, मैं कब गदगद वाणी से मधुपति श्री कृष्ण की नामावली का संकीर्तन करूंगा, कब नयन जल से वृक्षों के नीचे भूमि को पंकिल कर दूंगा, कब तीव्र भावनावेश से अपने आगे विद्यमानवत शुद्ध अंतःकरण युक्त अनुरागी भक्तों के भोग्य आस्वादनीय स्वर्ण नीलमणि प्रभा विशिष्ट नव ज्योतिर्मय युगल किशोर का दर्शन करके प्रेम विवश होकर मैं बार बार वंदना करूंगा। श्री वृंदावन निकुंज सीमा में वास करते हुए प्रेमातुर होकर सेवा की चिंतन करते करते कब अकस्मात अपने जीवन आधार श्री युगल किशोर का दर्शन करूंगा, कब किसी घनश्याम वर्ण मधुर छटा एवं किसी रसमयी गौण वर्ण छटा को देख पाऊंगा और कब मैं उनकी शीतल मधुर परस्पर वाणी सुधा का श्रवण करूंगा। श्री वृंदावन में जन प्रवेश वर्जित किसी प्रदेश में जाकर आनंद अश्रुमोचन करते करते अपने प्रियतम युगल का नाम प्रकृष्ट भाव से उच्च स्वर से संकीर्तन करते करते अत्यंत विनम्रता से अतिशय विवल होकर मैं श्री ईश्वरी श्री राधा के किसी दिव्य मूर्ति मृगनयनी दासी के वाक्य सुधा के से आश्वासन पाऊंगा। इस प्रकार करुणा में जो श्री वृंदावन कुछ समय अवस्थान देने के बाद श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों को निगुण स्नेह से अभिक्ष उदारमति को ही दृष्टिगोचर होता है। हाय श्री वृंदावन सांद्रानंद प्रवाहित करने वाले अतुल असीम महामाधुर्य सागर तुल्य अपने परम चमत्कारी रूप को मेरे हृदय में आविर्भूत करें। हे वृंदावन, ऐसी कृपा मेरे ऊपर कीजिए। सुदृढ़ भावना बल से उदित हुए अपने इष्ट मंजरी रूप का थोड़ा सा स्मरण होने पर उसे छोटे से मंजरी शरीर द्वारा राधा दास में प्रविष्ट होकर एक क्षण या एक मुहूर्त अथवा एक प्रहर तक बाह्य दृष्टि होकर एक अवस्था में कब मैं श्री वृंदावन में अवस्थान करूंगा। श्री राधारति विलास के विनोद वन के व्यतीत और कोई बात नहीं बोलूंगा और ना ही कुछ सुनूंगा और ना ही किसी अन्य विषय की चिंतन ही करूंगा, ना ही कहीं जाऊंगा और किसी का भजन भी नहीं करूंगा, अन्य अन्य देवी देवता का आश्रय भी नहीं करूंगा, जागृत एवं स्वप्न में भी किसी का दर्शन नहीं करूंगा। नागरी ने कहा, मुझे तुम क्यों तंग कर रहे हो? मेरे दामन को छोड़ दो। नागर ने कहा, इस उत्तम सैया पर सुखपूर्वक आगमन करो और थोड़ी देर के लिए शयन करो। नागरी ने कहा, मेरा हाथ छोड़ दो, छोड़ दो। तब नागर ने कहा, हे कांते, एक बार तो आलिंगन करो। श्री नागर ने कहा, मैंने आपको कुछ पीड़ा तो नहीं दी। श्री राधा कृष्ण के इस प्रकार के परस्पर प्रेमालाप को श्री वृंदावन के सुख के मुख से सुनकर कब मैं सौभाग्यपूर्ण होऊंगा। दिन रात श्री वृंदावन के द्वादश वनों में स्वच्छंद भ्रमण करते करते एक अद्भुत अदृष्टपूर्वक निकुंज में एकाकी प्रवेश करते ही कब मेरे एक मंगल सौभाग्य का उदय होगा। अकस्मात ही कोई अलौकिक मधुर किशोरी इस मधुर वाक्य से इस कुंज में तुम मत जाना, मुझे कब वर्ण करोगी? श्री वृंदावन भूमि में मौन धारण करते हुए समस्त बाह्य व्यापार को छोड़कर रहूंगा। दीर्घ श्वास लेते लेते अति रुष्टपूर्वक अति कष्टपूर्वक एक ग्रास मात्र भोजन करूंगा। इसी प्रकार प्रायः जागृत रहते हुए थोड़े समय के लिए जरा तंद्रा आने पर अति मधुर उस प्राणनाथ युगल किशोर का मैं कब दर्शन करूंगा। इस श्री वृंदावन में सहसा एक नवललित निकुंज में हंसते हंसते निकलते हुए लौकिकवत प्रतीपमान नवीन युगल किशोर को देखकर मैं कब संकुचित हो जाऊं एवं कुछ दूर जाकर फिर लौटकर अपने प्रियतम श्री युगल किशोर का दर्शन करके महाप्रेम से विकल हो जाऊं, ऐसा मेरा सौभाग्य कब होगा? मैं कब पूर्ण चंद्रकांति से उद्भासित रात्रि को श्री रास मंडल में श्री वृंदावन पति श्री कृष्ण के विलास आदि के स्मरण में निविष्ट चित्त होकर एकाकी घूमते अकस्मात आनंद सागर की तरंगों के कोलाहलवत वेणु वलय एवं किंकणी आदि की अलौकिक ध्वनि को कब श्रवण करूंगा? कब मैं इस श्री भौम वृंदावन में किसी प्रफुल्लित नवकदम की शाखा पर विराजमान गोपीजन वल्लभ के अनिर्वचनीय मधुसर मधुमहास्य हास्यमय मुख का अवलोकन करूंगा और कब किसी स्थान पर लताओं से कुसुम तोड़ते हुए श्री राधा के चंचल ललित कर कमल का वीक्षण करूंगा। हाय, मेरा ऐसा सौभाग्य कब होगा? गलित स्वर्णवर्त गौरकांति एवं इंद्रनीलमणिवत श्याम कांति युगल विग्रह श्री राधा कृष्ण को इस वृंदावन में एक दूसरे के स्कंदों पर हाथ रखे हुए कब देखूंगा? जब ये जब वे मृदु मुस्कान युक्त प्रेम पूर्वक सुंदर मुखमंडल उद्भासित करते हुए एक दूसरे के आगे पीछे बैठे हुए मुझे मोहित करेंगे। अहो, अद्भुत महिमा की सीमा श्री वृंदावन में एक अनिर्वचनीय अति संभवा आशा मेरे मन में उदित हो रही है। प्रीतम के साथ मिलकर श्री राधा अतिशय प्रमोदकंठा सहित मुझको पृथ्वी पर लुंठन करते हुए देखकर अपने श्री कर कमल से उठाकर क्या अपने चरण कमलों में डाल देगी? हाय, मेरी यह आशा क्या सफल होगी? कब कालंदी तट के निकट श्री वृंदावन निकुंज में सोए हुए सरसतम प्रियतम श्री युगल किशोर परमस्पद गाढ़ा श्लेष होंगे एवं मैं मृदु भाव से पथ सम्माहन करके उन्होंने अति सुख निद्रा में सुलाऊंगा। हाय, स्वप्न में भी क्या कभी मेरा ऐसा सौभाग्य मंजरी भाव उदय होगा? जिस धाम में निवास करने की प्रार्थना का संकल्प मात्र से प्रचुरतर कृपा राशि का वर्षण करता है, वह श्री वृंदावन मुझ अधमाधमा की असंभावनीय आशाओं को महाअनंत अपनी महिमा के बल से अरबों अरबों जन्म पीछे ही पूर्ण करे, यही मेरी प्रार्थना है। हे प्रभु, अपने कर्मों के स्रोत से निरंतर जहां तहां बहते हुए मुझ जैसे जीव आयत्न अवश्य हो रहे हैं। अतएव तुम अपनी इच्छा अनुसार जहां चाहे ले जाओ, परंतु संसार दुख से पीड़ित होते हुए भी मेरी यह प्रार्थना पूर्ण कीजिए, जिससे मेरी जिह्वा निरंतर श्री वृंदावन नाम की किंबा श्री वृंदावन के गुणों का कीर्तन करती रहे, मेरी वाणी केवल वृंदावन नाम ही रटती रहे। मेरा मन सत्यलोक में ब्रह्म पदवी का भी स्पर्श न करे, वैकुंठ में श्री विष्णु के पार्षद शरीर की भी अभिलाषा न करे, किंतु केवल श्री वृंदावन में प्रेम रसमय भाव के उत्सव परायण महाभागवान व्यक्तियों के घर में बार बार कृमि जन की ही आकांक्षा करे। जिस देश में श्री वृंदावन की पुष्प सौरभ युक्त अथवा यमुना के जल कणों से युक्त वायु प्रवाहित होती है, एवं जिस देश में श्री वृंदावन के लिए एक बार भी किसी का सिर झुकता है, उसी देश में उसके घर में मेरा जन्म हो। अहो, मुझ जैसे अधम व्यक्ति को इस जन्म में ऐसे दिन कब आएंगे? मेरा भाग्य कब उदय होगा जब मैं श्री वृंदावन की किसी भी वस्तु का स्पर्श प्राप्त करूंगा और दूर से भी श्री वृंदावन के दर्शन कर अपने को परम धन्य धन्य मानकर पृथ्वी पर लोट लोट कर प्रणाम करूंगा। यद्यपि सर्वोत्कृष्ट श्री वृंदावन के महात्म्य के विश्वास की गंध भी मुझ में नहीं है और वहां वास करने की वासना भी नहीं है। हाय हाय, श्री वृंदावन की महिमा एवं वहां वास करने की इच्छा युक्त वाणी तो मेरे में स्फुरित हो।
अहो, इस जगत के व्यक्ति अधिकतर अचैतन्य प्राय हैं, अर्थात श्री चैतन्य महाप्रभु के चरणाश्रित से रहित हैं। अतः वे सर्वशास्त्रों के ज्ञाता होते हुए भी महान श्री वृंदावन की महिमा रूप बीथियों में जड़मती हैं, अर्थात श्री वन महिमा मार्ग को नहीं जानते हैं। अहो, मैं भी उन्हीं मायावाद आदि सद असत मार्गों में भटकता हुआ अपने मनोरथों को पूर्ण न कर पाऊंगा। अतः मैं श्री वृंदावन के चरणों की रज का ही सेवन करता हूँ। हे श्री वृंदावन, एकमात्र महारसमय प्रेम संपत्ति के सागर, हे श्री राधा रति नागर, श्री कृष्ण की स्मर कमलाओं के साक्षी, मेरे एकमात्र प्रिय, हे राष्ट्रेश्वर, हे विश्वमोहन, लता वल्ली खगादियों के अद्भुत संपत्ति युक्त, हे प्रकृति के परे वैकुंठ आदि परे से भी परे श्री धाम वृंदावन, आप ही मेरी गति हैं, आप ही मेरा एक आश्रय हैं। मैं श्री वृंदावन के सुंदर युगल किशोर को नमस्कार करता हूँ। श्री वृंदावन बिहारी युगल को मैं नमस्कार करता हूँ। श्री वृंदावन के जीवन प्राण युगल को मैं नमस्कार करता हूँ एवं श्री वृंदावन के नागर युगल को मैं बारंबार नमस्कार करता हूँ। श्री वृंदावन में जिसकी सत्कृपा सदैव विराजमान रहती है, जिनका माधुर्य रस सदा श्री वृंदावन में उच्छलित हो रहा है, जिनकी रूप गुण लीला करुणा माधुरी श्री वृंदावन में ही पूर्णता को प्राप्त होती है, जिनकी श्री वृंदावन में साक्षात दर्शन होते हैं, उन श्री युगल किशोर श्री राधा कृष्ण को मेरा नमस्कार है, नमस्कार है। मैं उनको प्रणाम बार बार प्रणाम करता हूँ। श्री वृंदावन से अधिक श्रेष्ठ और कोई नहीं है, मेरे समान अधम भी कोई नहीं है। श्री राधा श्री राधा नाम रटने के प्रभाव से यदि इन दोनों का श्री वृंदावन मेरा संयोग हो जाए, क्योंकि वृंदावन ही सबसे ज़्यादा अधम उद्धारक है और मैं सबसे ज़्यादा अधम हूँ, तो हो सकता है श्री राधा श्री कृष्ण के नाम के बिना वृंदावन का संयोग और वास कदापि नहीं हो सकेगा। लेकिन अगर श्री राधा श्री वृंदावन की मुझ पर कृपा हो जाए तो ये संयोग अवश्य संभावी है। श्रीमद् वृंदावनेश्वरी श्री राधा रानी का एक बार ही श्री राधा नाम लेने से समस्त मंगल प्राप्त होते हैं एवं समस्त अनंत शक्तियों का विकास होता है। वह श्री राधा नाम सदा मेरी जुबान पर जययुक्त होकर विराजमान रहे। इस प्रकार श्री प्रबोधानंद सरस्वती विरचित श्री vrindavan mahimamrita का सप्तदशक समाप्त हुआ। इस प्रकार श्री vrindavan mahimamrita ग्रंथ यह यहाँ पर समाप्त होता है, क्योंकि इसमें है तो सौ से अधिक शतक, लेकिन काल के प्रभाव से केवल सत्रह दशक ही सत्रह शतक ही प्राप्त हैं हमें। तो यहाँ पर यह ग्रंथ समाप्त होता है। श्री गुरु गौरांग जयते। श्री श्री राधा श्याम सुंदर चरणार्पणमस्तु।